Welcome guys, JK Loan Job channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सब्सक्राइब कीजिए JK Loan Job चैनल को और पाइए रोजाना मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो आपके BSc NURSING ENTRANCE EXAM के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है, जो आपके BSc NURSING ENTRANCE EXAM की तैयारी को और बेटर बनाएंगे। सो चलिए, ये हमारा पार्ट टू, पार्ट फर्स्ट नहीं देखा है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। जूलॉजी का हम डिस्कस कर रहे थे, ठीक है, पार्ट फर्स्ट हो चुका था हमारा और ये हमारा पार्ट सेकंड है जूलॉजी का। और जैसे कंप्लीट हो जाता है तो बॉटनी, फिजिक्स और इसके बाद केमिस्ट्री, यही हमारा चलता रहता है चक्कर, ठीक है, साइकिल। क्योंकि आपका जो BSc NURSING का एंट्रेंस एग्जाम है, यहाँ पर फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इन्हीं की तैयारी हम आपको करवाते हैं। तो अगर आप भी BSc NURSING ENTRANCE EXAM की तैयारी करना चाहते हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर सकते हो, आपको भी रोजाना मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मिलना स्टार्ट हो जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन यानी कि ह्यूमुलिन क्या है? ह्यूमुलिन क्या है? ह्यूमुलिन is chitin का रूप, पाचक प्रकीर्णन, मानव इंसुलिन, प्रतिजैविकी। Form of chitin, chitin, digestive ferment, human insulin, antibiotic. ऐसे क्वेश्चन आप पूछे जाते हैं आपके BSc NURSING ENTRANCE EXAM में, ठीक है। और बहुत सारे क्वेश्चन तो आपको रिपीटेड मिल जाएंगे, देखना डायरेक्ट क्वेश्चन मिल जाएंगे आपको, तो बस ऐसे टिक लगाना है और ऐसे टिक लगाने के नंबर है, ठीक है, डायरेक्टली नंबर भी मिलेंगे और आपका टाइम भी बचेगा, तो इसलिए प्रैक्टिस जरूरी है। देखो गाइज, और स्कोप की बात करें तो स्कोप तो बहुत सारा है इस कोर्स में। सो आपने लगा दिया होगा टिक, इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा मानव इंसुलिन, ठीक है, ह्यूमन इंसुलिन इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। तो ह्यूमुलिन क्या है? मानव इंसुलिन। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन तो रोजाना मिलेंगे आपको, रोजाना, ठीक है ना। चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करना है आपको, तो रोजाना मिलना स्टार्ट हो जाएंगे। अगला जो क्वेश्चन है, दो जातियां एक निकेतन में एक साथ नहीं रह सकती, यह नियम कहलाता है। Two species can not live together in a nest, this law theory is called Wien theory, Allen theory, Gause theory या फिर मेंडल थ्योरी। बहुत अच्छा क्वेश्चन। दो जातियां एक निकेतन में एक साथ नहीं रह सकती। जिसने जूलॉजी इलेवेंथ और ट्वेल्थ में अच्छी पढ़ी होगी तो वो तो इजीली कर देगा। और आपके BSc NURSING ENTRANCE EXAM में क्वेश्चन इलेवेंथ और ट्वेल्थ से बनते हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी से। सो सिंपल आपने टिक लगा दिया होगा, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा गॉज सिद्धांत, ऑप्शन थर्ड इसका राइट ऑप्शन है, ठीक है। क्वेश्चन अगला है आपका, पृथ्वी का अर्ध वायुमंडल किस प्रकार के गैसों का मिश्रण था? Primitive atmosphere of the earth is mixture of C H four, N H four, जलवाष्प, इनमें से कोई नहीं। पृथ्वी का अर्ध वायुमंडल किस प्रकार के गैसों का मिश्रण था? आपको राइट ऑप्शन टिक लगाना है। क्वेश्चन की तो बिल्कुल फिक्र मत करो गाइज, हम जितना हो रहे उतना आपको दे पा रहे, ठीक है। और आपके लिए दो चैनल हमने अवेलेबल करवा रखे हैं, एक तो आप ये देख रहे हो, एक हमारा GK MCQ MK channel जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। वहाँ पर भी हम रोजाना फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन अपलोड करते हैं, जाके सब्सक्राइब कर लेना उसको भी, GK MCQ MK। तो फिलहाल आपको आंसर आ गया होगा इसका, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका इनमें से कोई नहीं, ठीक है। पृथ्वी का अर्ध वायुमंडलीय किस प्रकार का गैस का मिश्रण था, ये ओल्ड बहुत आपका जो चैप्टर है ना वहां से लिया गया है। अगला क्वेश्चन, एक्सिस को एटलस में विभाजित करती है। Axis is differentiated from atlas by the neural चाप की उपस्थिति, सेंट्रम की अनुपस्थिति, ऑटोडाइल प्रवर्त की उपस्थिति, उपयुक्त सभी। सो सिंपल, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका ओडोंटाइड प्रवर्त की उपस्थिति, ठीक। अगला क्वेश्चन, कौन सी कोशिका न्यूरॉन से संबंधित होती है? Which cell related which neuron? Schwann cell, Nissl granules, dendrite, axon, hillock. कौन सी कोशिका न्यूरॉन से संबंधित होती है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। सो गाइस, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका स्वान सेल्स। नेक्स्ट, रक्त की ऑक्सीजन की क्षमता को घटाने वाला प्रदूषक है। The pollutant which decrease the oxygen carry capacity of blood. CO, CO2, SO2, इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है गाइस, रक्त की ऑक्सीजन की क्षमता घटाने वाला प्रदूषक है, बट सभी का सही जाना चाहिए ऑलमोस्ट। मैंने कई बार हमारे जो GK MCQ MK channel है वहाँ पर भी प्रैक्टिस कराई हुई इनकी, ठीक है। तो क्वेश्चन आपको आना चाहिए GK MCQ MK, ठीक है। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो कर लेना, क्योंकि नहीं करना बहुत बड़ी गलती कर रहे हो आप।
दोनों चैनल के दुगना पोषण मिलेगा आपको। सो उस चैनल पर मैंने आपको बता दिया था, तो आपको भी आंसर आ गया होगा। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा सीओ, यानी कि कार्बन मोनोऑक्साइड। सीओ का मतलब क्या होता है? कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक है। हीमोग्लोबिन के साथ कंबाइन हो गया, समझो विष बन गया, ठीक है। किसी समष्टि में आवधिक जनन की क्षमता को कहते हैं the non obstructive reproduction capacity in any population is called fertility, biotic potential, carrying capability, nationality. So guys इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका बायोटिक पोटेंशियल, जैव विभव। नेक्स्ट, मानव प्लेसेंटा है, ह्यूमन प्लेसेंटा, हेमोकोरियल, योक्सेक, सिंडेस्मिकारियल या फिर हीमो एंडोथेलियल। मानव प्लेसेंटा है, तो राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका हेमोकोरियल। नेक्स्ट, कभी कभी झील में वाटर ब्लूम्स का पाया जाना प्रदर्शित करता है। Some time water blooms show in lake due to पोषण की कमी, ऑक्सीजन की अधिकता, ऑक्सीजन की कमी, झील में शाकाहारियों की अनुपस्थिति। तो अब इसका राइट ऑप्शन क्या होगा गाइस? कभी कभी झील में वाटर ब्लूम्स का पाया जाना प्रदर्शित करता है, क्या प्रदर्शित करता है, कौन सी चीज को रिप्रेजेंट करता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन। सो सिंपल, ऑक्सीजन की कमी को रिप्रेजेंट करता है। अगर वो उपस्थित है तो समझो कि ऑक्सीजन की कमी है, ठीक है। वाटर ब्लूम्स का पाया जाना, तो अगर नहीं पाया जाता तो समझो कि ऑक्सीजन की मात्रा अधिक है, अगर पाया जाता है तो समझो कि ऑक्सीजन की मात्रा में कमी है। क्वेश्चन तो इस प्रकार के रोजाना मिलते रहेंगे, बस आप तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस अवश्य करना, घंटे का बटन आता है ना, उसको प्रेस करना। मानव भ्रूण सुरक्षित रहता है, in human embryo is protected. Amniotic गुहा में, पेरिटोनियल गुहा में, एलेंटोस में, प्लूरल गुहा में मानव भ्रूण सुरक्षित रहता है। किसमें रहता है गाइस? सो सिंपल इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा एम्ब्रियोटिक गुहा में, ठीक है, एम्ब्रियोटिक गुहा में। क्वेश्चन ही बहुत अच्छे अच्छे गाइस। अब चलते आगे की ओर।
लीनियस का पादप वर्गीकरण है, इसका भी हम GK MCQ MK channel पर करा चुके थे, तभी तो मैं आपसे बार बार बोल रहा हूँ कि GK MCQ MK channel जिसने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ईमानदारी से जाके सब्सक्राइब कर लेना, ताकि वहाँ के जो हम क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हैं ना वो यहाँ पर काम आ सके। ठीक है, सो आपने टिक लगा दिया होगा। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका कृत्रिम आर्टिफिशियल, यानी कि लीनियस का पादप वर्गीकरण है आर्टिफिशियल। ठीक है, नेक्स्ट, पेलेग्रा रोग किस विटामिन की न्यूनता से होता है? इसका भी हम GK MCQ MK channel पर प्रैक्टिस करवा चुके हैं, बहुत अच्छे से करवाई है सभी विटामिन की, और विटामिन से हंड्रेड परसेंट हर बार क्वेश्चन बन सकता है गाइस। विटामिन से क्वेश्चन तो हर एग्जाम में बनता है। ठीक है, तो GK MCQ MK channel बहुत काम का है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है इसका। ठीक है, जाके फॉलो कर लेना ईमानदारी से, ताकि आपका भला हो सके, आपके माता पिता का नाम रोशन हो सके। हम तो यही चाहते हैं कि आपका सिलेक्शन हो जाए कैसे भी करके, क्योंकि इस लॉकडाउन में कोचिंग सेंटर तो बंद है, तो हम आपको ऑनलाइन ही अवेलेबल करवा रहे हैं जितना हो सक रहा है, और इंट्रांस हमने भी क्रैक किया है इसी तरह। ठीक है, वही चीज़ें हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं ताकि आपका भी सिलेक्शन हो जाए और आपका पैसा ना लगे, आपका गवर्नमेंट कॉलेज में कम फीस पर आपका काम बन जाए। ठीक है ना, तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका नाइसिन, यानी कि निकोटिक अम्ल। ठीक है ना, तो ये होता है पेलेग्रा रोग किस विटामिन की कमी से होता है, क्योंकि विटामिन में आपको कौन सी चीज़ पता होनी चाहिए, विटामिन, विटामिन का केमिकल नेम, रासायनिक नाम जिसको बोलते हैं वो आपको पता होना चाहिए। कमी से क्या होता है ये आपको पता होना चाहिए। इसके सोर्स इस, बोलते हैं ना कि किस किस में पाया जाता है, तो इसके सोर्स भी आपको पता होना चाहिए, स्रोत, ये चीज़ें तो आपको कंपलसरी होना चाहिए। जल में विलय कौन सी है विटामिन, वसा में विलय कौन सी है, तो इसके लिए मैंने ट्रिक बताई थी कि जल में तो दो ही विलय है, उसको याद रखना है डब्ल्यू बी सी, यानी कि water B C, vitamin B और सी वाटर में विलय, ठीक है, और इसके अलावा जितनी भी है वो वसा में विलय। और ट्रिक भी बताई थी, सब कुछ मैंने बताया हुआ है JK Loan Job चैनल पर, जाके देख लो आप, सारा क्लियर हो जाएगा विटामिन का। अगर आपने उस वीडियो को देख लिया तो आप तो कोई भी क्वेश्चन आ जाए विटामिन का ऐसे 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 सोल्व कर देंगे ऐसे, ठीक है। नेक्स्ट, डीएनए संश्लेषण को कहते हैं, डीएनए सिंथेसिस is known is रूपांतरण, अनुलेखन, परिक्रमण, रोटेशन इसको बोलते हैं स्वप्रतिकरण। बहुत अच्छा क्वेश्चन। और गाइज मैं हमेशा बोलता हूँ आपसे कि आपको फेसबुक चलाते हो, इंस्टाग्राम चलाते हो, चलाते होंगे मोबाइल है तो, तो फॉलो कर लेना, क्योंकि वहाँ पर मैं बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको देता रहता हूँ। कुछ भी बात अगर बतानी हो तो वहाँ पर मैं पोस्ट डाल देता हूँ, ठीक है, फेसबुक पे और इंस्टाग्राम पे, कोई भी चलाते हो तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है मेरे फेसबुक पेज का, ठीक है, ताकि वहाँ पर कोई भी इमरजेंसी सवाल पूछना हो तो वहाँ पर रिप्लाई ईजिली मिल जाता है फेसबुक पे, क्योंकि कमेंट में तो आपको बहुत सारे आते हैं तो अच्छी बात है, लेकिन फेसबुक पर अगर आप चलाते हो तो फॉलो कर लीजिएगा, आप ही का ही फ़ायदा है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा, डीएनए संश्लेषण को कहते हैं। सिंपल स्व प्रतिकरण, क्या बोलते हैं, स्व प्रतिकरण यानी कि रेप्लिकेशन। नेक्स्ट, स्व प्रतिक्षित रोग है यानी कि auto immune disease, AIDS, asthma, haemophilia या फिर myasthenia gravis. So guys, auto immune disease क्या होता है कि हमारी सेल्स है ना, ठीक है, हमारे सेल्स ही हमारी उस कोशिका को फॉरेन बॉडी समझ के हमारी कोशिका पर अटैक कर डालती है, ऐसी कंडीशंस को ऑटो इम्यून डिजीज बोलते हैं, ठीक है। कौन सी होती है ये तो आपको पता ही होगा, एड्स तो होगा नहीं, अस्थमा तो होगा नहीं, ठीक है, हीमोफीलिया भी नहीं होगा, तो राइट ऑप्शन माइस्थेनिया ग्रेविस। हमारे जो इंडियन एक्टर्स हैं अमिताभ बच्चन, उनको भी शायद माइस्थेनिया ग्रेविस से पीड़ित थे, जब आप गूगल करोगे तो आपको पता लग जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, और फेसबुक इंस्टाग्राम पे फॉलो जरूर कर लेना गाइज, लिंक तो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा सभी का, जे, GK MCQ MK channel का भी और फेसबुक का लिंक हमारा जो पेज है उसका भी, ठीक है। सुपोषण निम्न में से देखा जा सकता है, यूट्रोफिकेशन is located लवणीय मृदा में, झील में, मरुस्थल में या फिर कृषि क्षेत्रों में। सुपोषण निम्न में से देखा जा सकता है। सो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका झील में, ठीक है। अब इस 16 से 30 यानी कि हमने पन-, 15 क्वेश्चन सॉल्व करे, तो इनमें से ईमानदार से बताना कितने क्वेश्चन सही गए। अगर एक दो, दो भी गलत चले गए, दो से तीन भी, तो जितने भी वीडियो है ना सभी को देखना, यही सजा है आपकी, ठीक है, ताकि आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो सके और आप 15 में से 50 ले आओ और आपका जो एंट्रेंस एग्जाम होगा वहाँ पर भी आप अच्छे खासे नंबर लेके आ जाओ, ठीक। तो आप हमारे जो चैनल है GK MCQ MK channel, इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, हमारे फेसबुक पेज का भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो देर किस बात की, जाओ डिस्क्रिप्शन में और लिंक पे क्लिक करके पहुंच जाओ अपने मकसद पे, ठीक थे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए एमसीक्यूज के साथ। ओके, धन्यवाद।